नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे basic cosmetology के एग्जाम में फेशियल चैप्टर से पूछे जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 8 से 10 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे की वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से स्वेट ग्लैंड डिसऑर्डर कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से एनिड्रोसिस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से ऑयल ग्लैंड के डिसऑर्डर कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों एक्ने है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा त्वचा का कार्य नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा त्वचा का कार्य सेनारिया है नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा त्वचा का प्रकार है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों निम्न में से त्वचा के प्रकार 5 होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिनेसियस ग्रंथि से किस स्राव को जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सीबम स्राव को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, व्हाइट एड को और क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा व्हाइट एड को फुसी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा का निचला हिस्सा या भीतरी सतह कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से डर्मिस सतह है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पसीने की ग्रंथि की गंध किससे जुड़ी हुई है? तो इसका सही आंसर होगा यह सेबासियस ग्रंथि से जुड़ी हुई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लैक हेड्स को और क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कोमेडोन्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल समाज के लिए स्थानीय विपरीत संकेतक में कौन है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से 2 सप्ताह पुरानी धब्बे वाली कोशिका है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ग्राहक परामर्श मौखिक संवाद किसके साथ है?
तो इसका सही आंसर होगा यह ग्राहक के साथ है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक्ने कल्मेरिस क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा यह निम्न में से जीवाणु होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल करने से त्वचा कैसी हो जाती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से चिकनी, डिटॉक्सिफाइड, अपलिफ्टेड ये सभी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल की मांग मुख्य रूप से किन कारकों पर निर्भर करती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से उपरोक्त सभी पर, तापमान पर, आर्द्रता का स्तर पर, सूर्य प्रकाश के जोखिम घंटे पर, सभी पर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सर्दी के मौसम में त्वचा को किस फेशियल की आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से हाइड्रेटिंग फेशियल की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा कितनी परतों से बनी होती है? तो इसका सही आंसर होगा त्वचा तीन परतों से बनी होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा का शरीर पर लगभग कितना क्षेत्र शामिल है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से 20 वर्ग फुट क्षेत्र शामिल है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेलेनिन का उत्पाद कौन करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से मेलेनोसाइट्स करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निर्जलीकरण और संक्रमण को रोकने के लिए कौन सहायक होती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से स्ट्रेटम कॉर्नियम होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा तलीय पदार्थ त्वचा को सूखने से रोकता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सीबम पदार्थ त्वचा को सूखने से रोकता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डर्मिस की एक परत कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा डर्मिस की एक परत पेपिलरी डर्मिस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा का क्या कार्य है?
तो इसका सही आंसर होगा त्वचा का कार्य विनियमन, संरक्षण, सनसनी, उपरोक्त सभी कार्य हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बनावट और गुणवत्ता के आधार पर त्वचा को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा त्वचा को पांच भागों में विभाजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार की त्वचा में वसाम्य ग्रंथि अतिसक्रिय होती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सूखी त्वचा में वसाम्य ग्रंथि अतिसक्रिय होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा एलर्जी, एक्जिमा आदि से पीड़ित लोगों में किस प्रकार की त्वचा देखी जा सकती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से संवेदनशील त्वचा देखी जा सकती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार की त्वचा में नमी अवधारण की अक्षमता कम होती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सूखी त्वचा में नमी अवधारण की अक्षमता कम होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से प्रकार के एक्ने उपचार के बाद निशान छोड़ देते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ए तथा बी दोनों उपचार के बाद निशान छोड़ देते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लैक हेड्स सामान्यतः किस प्रकार की त्वचा में देखे जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ये तलीय त्वचा में देखे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाइपर हाइड्रोसिस कैसी स्थिति है? तो इसका सही आंसर होगा यह निम्न में से अतिरिक्त पसीना आने की स्थिति है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पेरी ऑर्बिटल सर्किल के रूप में किसको माना जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सर्किल को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा में वर्णक के नुकसान के कारण क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ल्यूकोडर्मा होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन समाज के लाभ से संबंधित नहीं है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बालों की वृद्धि को कम करना, यह मसाज के लाभ से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा विश्लेषण किसके अंतर्गत आता है? तो इसका सही आंसर होगा यह ए तथा बी दोनों, टिश्यू पेपर टेस्ट और साबुन टेस्ट, इन दोनों के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल के कितने दिनों बाद चेहरे पर स्क्रब का उपयोग नहीं करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से चार से पांच दिन तक स्क्रब का उपयोग नहीं करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी भी क्रीम या लोशन को फेशियल के कितने घंटे बाद लगा सकते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कम से कम 24 घंटे बाद लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निष्कर्षण क्रिया में क्या करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निष्कर्षण क्रिया में ब्लैक एड्स और व्हाइट एड्स हटाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल के अंतिम चरण में क्या करना है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल के अंतिम चरण में क्या करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से फेस पैक लगाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल के तुरंत बाद क्या नहीं करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा फेशियल के तुरंत बाद उपरोक्त में से कोई सा भी नहीं करना चाहिए। चेहरा भी नहीं धोना चाहिए, सूर्य में बाहर भी नहीं जाना चाहिए, मेकअप भी नहीं करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किन स्थितियों में फेशियल नहीं करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कट, सनबर्न, त्वचा रोग, इन सभी स्थितियों में फेशियल नहीं करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्लींजिंग आमतौर पर कितने प्रकार की होती है? तो इसका सही आंसर होगा यह आमतौर पर दो प्रकार की होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।